सात साल बाद हुआ ऐसा। पुजारा के क्लब में शामिल हुए शुभमन गिल। शुभमन ने रविवार को 11 माह बाद टेस्ट क्रिकेट में शतक जरूर लगाया, लेकिन भारत दूसरी पारी में सिर्फ 255 रन पर सिमट गया। पहली पारी में एक रन की बढ़त के चलते भारत ने इंग्लैंड को जीत के लिए तीन सौ निन्यानवे रन का लक्ष्य दिया। शुभमन का यह टेस्ट में तीसरा शतक रहा। इससे पहले उन्होंने मार्च 2023 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अहमदाबाद में 128 रन बनाए थे। शुभमन को बशीर ने उनके 104 के निजी योग पर आउट किया। इस शतक के साथ ही शुभमन ने एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम किया। वह 2017 के बाद टेस्ट में भारतीय सरजमी पर तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बने। इससे पहले 2017 में चेतेश्वर पुजारा ने नागपुर में श्रीलंका के खिलाफ तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए शतक लगाया था।